हेलो बच्चों, तुम लोगों के बहुत सारे कंफ्यूजन सिर्फ इस चीज से रिलेटेड है कि University कैसे ऐड करें, University कैसे लेस करें, कोर्सेज कैसे ऐड करें, सर मैं कौन सा प्रोग्राम सेलेक्ट करूं, सर मेरा पैसा कैसे वापस हो जाएगा अगर मैंने प्रोग्राम ऐड करा तो, लेस करा तो, मैं कैसे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को चेक करूं। इससे रिलेटेड बहुत सारे डाउट्स आ रहे हैं। जैसा कि प्रॉमिस करा था मैंने तुम लोगों से कि जैसे ही तुम लोग एक बार फॉर्म करेक्शन विंडो आ जाएगा, मैं तुम लोग को University से रिलेटेड, कोर्सेज से रिलेटेड एक अलग पूरी डिटेल बात तुम लोग को बता दूंगा। ठीक है, बात समझ लेते हैं एक बार जल्दी से क्विकली समझेंगे और डिटेल में इस बात को अभी मैं फॉर्म फिल करके दिखाऊंगा, ऐड करके दिखाऊंगा कि प्रोग्राम्स को कैसे ऐड करना है, किस थॉट प्रोसेस के साथ। आराम से इस बात को समझना, हड़बड़ाना बिल्कुल भी मत, एक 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 करके एंड तक पूरी चीजें देखना, बने रहना इस पूरे वीडियो में और समझते हैं इसको, इस, इस पूरी प्रोसेस को कैसे वर्क करने वाला है। तो यहाँ पे तुमने अपनी C U E T dot Samarth dot A C dot in की वेबसाइट ओपन करके अपना एप्लीकेशन नंबर डाल के रख लेना। यहाँ तक का प्रोसेस तुम्हें पता है, मैं बार बार बता चुका हूं। जब तुम यहाँ पे आओगे तुम्हारे पास दो ऑप्शन होंगे, या तो तुम करेक्शन विंडो में जाओ और लास्ट में जब करेक्शन विंडो में लास्ट में आओगे तो तुम्हें यहाँ पे ऐड University, लेस University के दो ऑप्शन मिलेंगे, ऐड University और ऐड सब्जेक्ट्स के दो ऑप्शन मिलेंगे। तुम University या प्रोग्राम ऐड कर सकते हो। देखो दो चीजें, University और प्रोग्राम का अंतर समझना। तुम एक University के बहुत सारे प्रोग्राम्स भी सेलेक्ट कर सकते हो, तुम बहुत सारी यूनिवर्सिटीज भी सेलेक्ट कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल किसी बच्चे ने दिल्ली University सेलेक्ट करा, सो दिल्ली University में बीकॉम, बीए, बीए के बहुत सारे ऑप्शंस, बीकॉम के honours, BCom plain, BBA, BSc, vocational courses, सारे ऑप्शंस तुम सेलेक्ट कर पाओगे। तो तुम्हारे पास University ऐड करने का तो ऑप्शन है ही, तुम्हारे पास उसके कोर्स को ऐड करने का भी ऑप्शन है, अवेलेबल है। तो University को जब तुमने ऐड कर दिया, कोर्सेज को तुमने सेलेक्ट कर लिया, तो अब तुम्हें फाइनली करना क्या है, तुम्हें अब टेस्ट पेपर्स भी दूसरा अपलोड करना है, तो तुम उसके हिसाब से टेस्ट भी अपलोड या अपडेट करोगे। This is how it works अब, है ना, इसी तरीके से वर्क करेगा। आ, एक बार चेक करते हैं ये इसका स्ट्रक्चर कैसे होने वाला है। आ, और दूसरा तरीका ये भी हो सकता है तुम लोग के सामने कि तुम लोग यहां से डायरेक्टली चले जाओ। सो यहां से डायरेक्टली चले जाओ मतलब यहां पे अगर मैं क्लिक करूं ऐड University और अपडेट टेस्ट पेपर, तो मैं यहां से भी सीधे पहुंच जाता हूं University में। University ऐड करना है, उसके हिसाब से टेस्ट पेपर देखेंगे कि सही है या नहीं। जैसे मैंने क्या करा, मैंने कौन कौन सी University ऐड करी, तो मेरे पास इलाहाबाद University, इसका मैंने B L L B program select करा हुआ है, मैंने University ऑफ दिल्ली सेलेक्ट करा हुआ है, मेरे पास University ऑफ दिल्ली दूसरी बार है जिसमें मैंने बी एम एस सेलेक्ट करा है, University of Delhi में जर्नलिज्म मैंने सेलेक्ट करा हुआ है। इन सारे जो यूनिवर्सिटीज और कोर्सेज मैंने सेलेक्ट करे उन सब में एक चीज तुम लोग देखोगे, यहाँ पे लिखा हुआ है list of subject required to appeared in CUET। ये लोग पूछ खुद ही बोल रहे हैं कि देख लो कि भाई ये लिस्ट हम बता रहे हैं कि रिक्वायर्ड है। तो अगर मैं इलाहाबाद University की बात करूं, ध्यान से समझना, इलाहाबाद University में वो मुझसे क्या-क्या डिमांड कर रहा है। वो मुझसे बोल रहा है सेक्शन वन ए लैंग्वेज में मुझे एक मिनिमम सेलेक्ट करना होगा फ्रॉम ईदर इंग्लिश और हिंदी। इसके अलावा मैंने सारी लैंग्वेजेस, इन्होंने सारी लैंग्वेजेस को हटा दिया, तो मुझे मेरे पास भी ऑप्शन नहीं कि मैं इलाहाबाद के लिए कोई और लैंग्वेज सेलेक्ट करूं। तो अगर मैंने बाकी University में से, यहीं पे समझते हैं, मैंने अभी तक बाकी University में से दूसरी लैंग्वेज सेलेक्ट करी हुई है, फॉर एग्जाम्पल मैंने कन्नड़ या मैंने तमिल या मैंने मराठी, गुजराती कोई एक सेलेक्ट करी हुई है, तो यहाँ पे मुझे लैंग्वेज टू भी ऑप्ट करना पड़ेगा, दैट इज ईदर इंग्लिश और हिंदी। मेरे पास तीन लैंग्वेज सेलेक्ट करने का वैसे भी ऑप्शन होता है, तो सेकंड लैंग्वेज सेलेक्ट तुम कर सकते हो यहाँ पे, सिंपल है। और अगर तुम में से किसी ने इंग्लिश या हिंदी करा है तो यहाँ पे तुम्हें अलग से कुछ भी ऐड करने की जरूरत नहीं, और एलिजिबल हम एक क्राइटेरिया तो हमने फुलफिल कर लिया, नहीं करा तो सेकंड ऐड करना पड़ेगा। फिर बोल रहा है डोमेन सब्जेक्ट तुम्हें लेना है, एक डोमेन सब्जेक्ट जिसमें लीगल स्टडीज कंपलसरी। तुम लोगों ने दो या तीन डोमेन सब्जेक्ट सेलेक्ट करे होंगे, दो तो यूजुअली सब करके रख ही रहे हैं अभी तक जो मैसेजेस आए हैं या दिख भी रहा है, नहीं भी कराए तो ये, ये इलाहाबाद University क्या बोलती है B L L B programme के लिए। तो ये लोग बोल रहे हैं कि सर आप आ, मुझे तो सर नहीं बोलेंगे लोग, बोलेंगे बेटा आप एक काम करो, आ, आप लीगल स्टडीज को कंपलसरीली सेलेक्ट कर लो। मैं लीगल स्टडीज कंपलसरीली सेलेक्ट, कंपलसरी कर दिया, लीगल स्टडीज आपको सेलेक्ट करना जरूरी है। सो डीयू ने जो क्राइटेरिया निकाला है उसको छोड़ के अभी आ, ऐसा कुछ अलग-अलग यूनिवर्सिटीज का अलग-अलग क्राइटेरिया है। इलाहाबाद का ये क्राइटेरिया नहीं है कि आप लीगल स्टडीज आपका क्लास ट्वेल्थ में होना जरूरी है, ऐसा कोई इलाहाबाद का कोई भी ऐसा क्राइटेरिया नहीं है। ये भी चेक करना है तो हम एक बार एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पे चेक कर लेते हैं, ये क्लिक करके देख लो। इलाहाबाद University का बी एल एल बी का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया चेक कर लो। ये तो हो गया सब्जेक्ट्स रिक्वायर्ड वाला कॉलम। अब यहाँ पे देखो इतना डिटेल में एक लंबा सा पूरा प्रोसेस लिखा हुआ है कि आपको क्या करना है। Student who at the time of joining courses of study in a law for a degree of law have passed an examination ten plus two और इलेवन, कहीं पे इलेवन प्लस वन होता है, कहीं पे टेन प्लस टू कोर्सेज होता है। Schooling recognized by the academic counselling council of university process and such, मतलब किसी रिकॉग्नाइज्ड University या रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड से तुमने पास करा हुआ होगा, ये इसका मतलब होता है। Qualification which are considered equivalent to the ten plus two और टेन प्लस वन, ये क्वालिफिकेशन होनी चाहिए बार काउंसिल ऑफ इंडिया के हिसाब से। तो हम, हम जिस भी बोर्ड में होंगे क्वालिफिकेशन वैलिड होगी। Who have secured 45% of the marks, मतलब ये ये उन्होंने क्राइटेरिया बता दिया कि हम, ये हमारी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, क्या क्या लेना पड़ेगा। तो यहाँ पे उन्होंने बता दिया सेक्शन 1 लैंग्वेज में हिंदी या इंग्लिश में से कुछ एक, domain section 1, section 3 general test compulsory for all, ये चीजें कंपलसरी है। तो University ऑफ इलाहाबाद ने ये चीजें बताई है। हमें इसके हिसाब से अब अपना कोर्स एडिट करना। देखो मैंने University ऐड कर दी, मैं University हटा नहीं पाऊंगा, अ, इसलिए एक बार एलिजिबिलिटीज का C U T dot Samarth dot A, मतलब C U T Samarth dot A C dot in पे जाके एलिजिबिलिटी हर एक University की पहले से ही चेक कर लेना, तो तुम्हारे लिए बहुत आसान हो जाएगा। फिर मैंने दिल्ली भरा हुआ है, फिर मैंने अलग-अलग यूनिवर्सिटीज भरी। ना इज देयर अ पॉसिबिलिटी कि मैं और कोई University ऐड कर पाऊं, चेक कर लेते हैं एक बार। तो मैंने ऐड University पे क्लिक करा, ऐड University पे सेलेक्ट करो कि कौन सी University तुम्हें भरनी और कौन सी University तुम ऐड करना चाहते हो। तो अगर तुम्हें कोई स्पेशल University ऐड करनी है तो यहाँ पे डाल दो। तो सपोज मैंने, अ, अलीगढ़ मुस्लिम University देखते हैं एक बार भर के। सो अलीगढ़ मुस्लिम University डाला, अलीगढ़ मुस्लिम University का कौन सा कोर्स करना है वो चेक कर लेते हैं। तो सपोज मुझे बीए हिंदी दिख रहा है, वोकेशनल कोर्सेज है, बीएससी होम साइंस है, चेक कर लो तुम्हें कौन सा कोर्स करना है। तो बीए हिंदी, अच्छा अलीगढ़ मुस्लिम University ने कुछ ही प्रोग्राम निकाले हुए हैं, जामिया मिलिया ने भी कुछ ही प्रोग्राम निकाले हैं। यहाँ पे तो मुझे नहीं दिख रहा कि मेरे काम का कोई प्रोग्राम होगा। आ, हम जामिया मिलिया एक बार चेक कर लेते हैं। बहुत सारी University, बनारस हिंदू University है, मैंने सपोज बनारस हिंदू University चल सेलेक्ट कर लिया, मैं ऑलरेडी सेलेक्ट कर चुका हूँ एक बार, लेकिन मैं फिर से कर सकता हूँ क्योंकि मुझे प्रोग्राम दूसरा करना है। तो मैंने यहाँ पे कौन सा प्रोग्राम करा हुआ बनारस हिंदू University का, चेक कर लेते हैं, बीकॉम ऑनर्स। अब मैं क्या कर रहा हूं, मैं बनारस हिंदू University का दूसरा प्रोग्राम चूज करता हूँ। बीकॉम ऑनर्स ऑलरेडी चूज है, फिर से सेलेक्ट नहीं होगा। तो इसका ही मतलब है ऑलरेडी सेलेक्टेड University का भी मैं दूसरा प्रोग्राम चूज कर सकता हूं, ठीक है। तो मैं चूज करता हूं, मान लेते हैं बीए एलएलबी ऑनर्स, कुछ और मैं बीकॉम अगर चूज करूंगा तो बता देगा नहीं तुमने ऑलरेडी चूज करा हुआ है। तो मैं बीए एलएलबी ऑनर्स चूज करता हूं, ठीक है। हरा हरा निशान मतलब गो अहेड, वो तुम्हें हरी झंडी दे रहा है। जैसी मैंने ऐड करा उसने मेरे इसमें बनारस हिंदू University ऐड कर दिया। अब वो अब ऐड होने के बाद ये चेक कर लो, पहले ही चेक करके रखना वैसे तो, फिर भी एक बार चेक कर लो कि कौन कौन से सब्जेक्ट कंपलसरी। तो उन्होंने क्या बोला है, they are required to opt for section 1 in language Hindi English में से कुछ एक, मतलब इलाहाबाद University का क्राइटेरिया यहाँ पे भी मैच हो रहा है। Legal studies and section, legal studies and section 3, इतनी चीजें होनी चाहिए थी। General test and admission in BHU. Candidates who will not appear for section 1A language and section 2 legal studies and section 3 will not be considered for admission in BHU. मतलब लीगल स्टडीज यहाँ पे होना चाहिए, सेक्शन 1 होना चाहिए और, अ, जनरल टेस्ट होना चाहिए। मेरी बाकी यूनिवर्सिटीज फिर एडेड, तो मैं, मैं, मैं यूनिवर्सिटीज ऐड करता जाऊंगा। अभी सारी University ऐड होने के बाद एक बार कहीं पे लिख लो किसी पेपर में कि हर University का क्राइटेरिया क्या है। तो ऐसे 3 कॉलम बना लो, तो 3 कॉलम में एक कॉलम में लिख लो लैंग्वेज कौन कौन सी कंपलसरी, सेकंड बना लो डोमेन कौन कौन से कंपलसरी है, थर्ड में बना लो जनरल टेस्ट यस और नो कंपलसरी है कि नहीं है। जब ये सब हो जाएगा।
अपडेट पूरा, एक बार मैंने अपडेट कर दिया, मैं बैक जाके एक बार देखता हूं। सो अपडेट होने के बाद क्या होगा? सो अपडेट होने के बाद मैं मैं जाके चेक करूंगा मेरे एप्लीकेशन में कि अब मैं कौन से कोर्सेज ऐड करूं। तो मेरे एप्लीकेशन के हिसाब से चेक कर लेते हैं। अभी तुम लोग को शायद समझ में आ गया होगा कि मेरे इसमें लीगल स्टडीज तो कंपलसरी दिखाई रहा है। Now let's go for, let's check कि मेरे पास टेस्ट पेपर सिलेक्शन कौन, मैं टेस्ट पेपर अपडेट करता हूं। दो तरीके हैं, या तो मैं करेक्शन विंडो में जाके अपडेट करूं या मैं यहीं से अपडेट कर दूं। मैं इसको मल्टीपल टाइम भी कर पा रहा हूं, मैंने थोड़ी देर पहले करा था, मैं फिर कर रहा हूं, मैं भी फिर कर सकता हूं। कौन सी चीजें मल्टीपल टाइम नहीं कर सकते, हम करेक्शन विंडो में बाकी ऑप्शंस को एक बार एडिट करेंगे तो बार बार वो नहीं होगा। लेकिन यूनिवर्सिटीज और टेस्ट पेपर में कर सकता हूं University, क्योंकि मुझे अचानक रियलाइज होगा कि मेरी University मुझे ऐड करनी तो मैं डेफिनेटली कर पाऊंगा। तो मैं टेस्ट पेपर अपडेट सिलेक्शन में जाता हूं, क्योंकि अब मैंने University ऐड करी है और मेरे हिसाब से मुझे लग रहा है कुछ गड़बड़ हो, देखते हैं क्या क्या है। सो मेरे पास इंग्लिश है, so am I eligible for all my courses that I select? Yes, मेरे पास डीयू के सारे कोर्सेज के लिए मैं एलिजिबल हूं, मैं इलाहाबाद के लिए भी हूं, मैं बनारस हिंदू University के लिए भी हूं, मैं सारी University के लिए भी तो एलिजिबल हूं इंग्लिश के हिसाब से। उनने एक लैंग्वेज, किसी ने एक लैंग्वेज मांगी, किसी ने इंग्लिश लैंग्वेज मांगी, मैं दोनों में एलिजिबल हो गया। फिर डोमेन सब्जेक्ट में अकाउंटेंसी है, इकोनॉमिक्स है और एक डोमेन सब्जेक्ट में बिजनेस स्टडीज है। अब यहाँ पे अगर मैं देखूं तो मैं डीयू के प्रोग्राम के लिए एलिजिबल हूं, मैं बीएचयू के बीकॉम के लिए भी एलिजिबल हूं, लेकिन मैं इलाहाबाद और बनारस हिंदू University बीएचयू के लिए एलएलबी के लिए एलिजिबल अभी नहीं हूं। तो मुझे अब अपनी University के हिसाब से, ये देखो उसने मुझे नीचे ना पूरा स्ट्रक्चर भी बता दिया। देखो तो मैं एक बार चेक कर लेता हूं, नीचे मेरे जो कोर्स सिलेक्शन है उसके हिसाब से मेरे नीचे पूरा स्ट्रक्चर भी उन्होंने एक सैंपल के लिए दे दिया है कि भाई आपने क्या क्या सिलेक्ट करा हुआ ये भी देख लो। तो यहाँ पे एक चीज और, मैं BMS any one from section one mathematics, मैं बीएमएस के लिए भी अब एलिजिबल नहीं हूं, ये भी क्लियर हो गया कि बीएमएस में भी मुझे कम से कम मैथमेटिक्स लेना पड़ेगा। जर्नलिज्म के लिए मुझे बोल रहा है कोई भी three subject from section two और सेक्शन थ्री में से कुछ एक भी मैंने लिखा हो तो भी, सो मैं English plus section three, English plus three subject, मैं अभी दोनों में एलिजिबल हूं। तो मैं University ऑफ दिल्ली के जर्नलिज्म के लिए एलिजिबल हूं, मैं University ऑफ दिल्ली के लिए बीएमएस और बीबीए एफआईए इन दोनों के लिए एलिजिबल नहीं हूं। मैं बीकॉम के लिए भी अभी एलिजिबल हूं क्योंकि इनने मुझे बोला है any one from section one, any one from section three and section three, मतलब मैं तीन सब्जेक्ट कोई भी सेक्शन टू से ले सकता हूं, ये पॉसिबिलिटी उनने दी हुई है। मेरे मैं, मैं बीकॉम के लिए एलिजिबल हूं, मैं बीकॉम ऑनर्स के लिए भी एलिजिबल हूं क्योंकि यहां पे मुझसे इन्होंने मांगा हुआ अकाउंटेंसी बिजनेस स्टडीज ऑप्ट करना पड़ेगा सेक्शन थ्री, मतलब मैं थ्री मैं बीएचयू के सॉरी बनारस हिंदू University के बीकॉम के लिए एलिजिबल हूं, मैं University ऑफ दिल्ली के बीकॉम ऑनर्स के लिए भी एलिजिबल हूं। देखो कैसे, यहाँ पे अगर सिर्फ मैथ मांगते तो मैं नहीं होता, जो बीबीए में मांग रहे हैं। इन्होंने मैथ्स के साथ साथ ऑप्शन में अकाउंटेंसी भी डाल दिया है जो मेरे पास है। So I have accountancy in my list, तो अकाउंटेंसी है तो मैं कर सकता हूं, ऑप्शन क्लियर है। कुछ अकाउंटेंसी बोलते हैं, कुछ स्टेट में इसको बुक कीपिंग भी बोला जाता है। तो बुक कीपिंग और अकाउंटेंसी के हिसाब से बिजनेस इकोनॉमिक्स और इकोनॉमिक्स दोनों वैलिड है, बिजनेस स्टडीज का नाम बिजनेस स्टडीज। तो अब मेरे पास मेरे क्राइटेरिया के हिसाब से बच्चों तुम लोग समझो मेरे पास क्या नहीं है। मेरे पास मैथमेटिक्स एज एन ऑप्शन मुझे लेना पड़ेगा, मुझे legal studies an option choose करना पड़ेगा, बाकी I am eligible for everything. यही तुम्हें बनाना है, है ना। तो अब मुझे अपडेट तो करना पड़ेगा। तो मैंने एक बार University सारी सेलेक्ट करी, उनके कोर्सेज देख लिए, फिर मैंने University अपडेट कर दी। अब मुझे उसके हिसाब से टेस्ट पेपर अपडेट करना पड़ेगा। अगर मैंने टेस्ट पेपर अपडेट पे क्लिक करा है तो यहाँ पे फिर से आ जाएगा लैंग्वेज। मैं एक बार और कर सकता हूं अगर मुझे कुछ गड़बड़। सो मैंने लैंग्वेज में इंग्लिश सेलेक्ट करी, मैंने डोमेन में एक अकाउंट सेलेक्ट करा, मेरा काम हो रहा है। मैं डोमेन में सेकंड जाके बिजनेस स्टडीज सेलेक्ट कर लेता हूं, मैं जनरल टेस्ट येस लिख देता हूं, ठीक है। Uh, मैं इकोनॉमिक्स भी सेलेक्ट कर रहा हूं, मेरे पास ऑप्शन है, हालांकि मुझे अभी तक किसी ने इकोनॉमिक्स बोला नहीं है, पर ठीक है। क्या मुझे एडिशनल लैंग्वेज भी सेलेक्ट करनी है? क्या उन बच्चों के लिए जिनको लगता है यार कि कहीं पे आ, कुछ और एडिशनल लैंग्वेज होनी चाहिए थी, मुझे यहाँ पे एडिशनल लैंग्वेज भी लेनी है, सो मैं एडिशनल लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकता हूं अगर मेरे पास मुझे ऑप्शन दिया जाए तो, अदरवाइज नहीं। सो मैं एडिशनल लैंग्वेज सेलेक्ट करते हैं, मुझे मुझे अभी रिक्वायरमेंट नहीं लग रही तो मैं नॉट एप्लीकेबल डाल देता हूं। देखो हरा निशान आना चाहिए। कुछ बच्चे मुझसे बोलते हैं सर एडिशनल लैंग्वेज उन्होंने जबरदस्ती मांग, उसके बिना फॉर्म आगे नहीं बढ़ रहा, मांग रहा है। सबसे लास्ट में देखोगे यहाँ पे देखो नॉट एप्लीकेबल है, इस पे क्लिक कर दो। क्या मुझे एक और कोई एडिशनल लैंग्वेज या डोमेन चाहिए? यहाँ पे देखो, यहाँ पे ना डोमेन भी आ सकता है, मतलब यहाँ पे एडिशनल लैंग्वेज, डोमेन, यहाँ पे चीजें आ सकती है एडिशनल लैंग्वेज के हिसाब से ना, वन ए वन बी के हिसाब से, सब्जेक्ट के हिसाब से, इन लियो ऑफ सब्जेक्ट तुम ले सकते हो एडिशनल लैंग्वेज। तो यहाँ पे भी मुझे नॉट एप्लीकेबल ही करना है। फिर मुझे डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट थ्री कुछ लेना है क्या? दो तो मैं ऊपर चूज कर सकता हूं, नीचे मैं तीन और नीचे चूज कर पा रहा हूं। तो यस मुझे लेना है, मुझे एक लेना है इकोनॉमिक्स। मुझे लगता है इकोनॉमिक्स में मुझे पेपर लिखना चाहिए। आ, उसमें मेरी पकड़ बहुत अच्छी क्योंकि मैंने क्लास ट्वेल्थ उससे करा हुआ है। तो अपनी क्लास ट्वेल्थ के सब्जेक्ट को बिल्कुल मत छोड़ना, उनको तो सेलेक्ट कर लेना। फिर मुझे डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट में मैथमेटिक्स लेना है। मेरी इच्छा है, मैं मैथमेटिक्स, इच्छा नहीं है, मुझे बोला गया है कि मैथमेटिक्स कंपलसरी चूज करो। फिर मुझे बोला गया है लीगल स्टडीज चूज करो, और ये नॉट एप्लीकेबल का नॉट है। अगर यहाँ लगता है कि कोई एक सब्जेक्ट और चूज करना है तो वो भी कर सकते हो, लेकिन मैं भी नॉट एप्लीकेबल कर रहा हूं क्योंकि अननेसेसरी मैं क्यों लिखूं इतने सारी चीजें, तो मैंने नॉट एप्लीकेबल कर दिया। अब देखो यहाँ पे दो चीजें होंगी। हो सकता है कुछ बच्चों ने सिर्फ स्लॉट वन सेलेक्ट करा हो, और स्लॉट, पहला केस स्लॉट वन सेलेक्ट करा और वो स्लॉट टू सेलेक्ट करें, they have to pay money, मुझसे ही नहीं मांगेगा पैसा क्योंकि मैंने दोनों स्लॉट पहले ही सेलेक्ट करके रखे थे। उन बच्चों ने जिनने स्लॉट टू बाद में सेलेक्ट करा, दे आस्क फॉर मनी, भैया पैसा पे कर दो, साढ़े छह सौ रुपए तुम्हें पे करना पड़ेगा, अब तुम स्लॉट टू पे भी पेपर लिख रहे हो। दूसरा केस, पहला केस तो हो गया पैसा देना पड़ेगा। दूसरा केस, मान लो ऐसा कुछ एलिजिबिलिटी निकल के आया कि मुझे स्लॉट टू लिखने की जरूरत ही नहीं, हर बार मुझे लग रहा है मेरा एक डोमेन जो मैंने, सपोज किसी बच्चे को लग रहा है एक डोमेन मैथ से सारा काम चल रहा है और सेकंड लीगल स्टडीज से हमारे केस में भी चल गया, लेकिन मुझे बनारस हिंदू University ने ऐसा बोला था कि अकाउंट्स और बीएसटी भी होना चाहिए, बिजनेस स्टडीज और इकोनॉमिक्स भी, तो बीएचयू ने अपना क्राइटेरिया डाल दिया, इसलिए मैंने मैथ, अकाउंट्स, लीगल स्टडीज तीन चीजें आएगी। देखो जब तीन डोमेन आ गए उसके बाद तो तुम तीन करो या छह करो या पांच करो कोई मैटर नहीं करता, फिर तो तुम्हें साढ़े छह सौ लग ही रहे। पर अगर दो ही है और बिल्कुल क्लियर हो गया कि मेरी सारी University के सारे कोर्सेज, पर एक बात ध्यान रखना, मैक्सिमम University और maximum courses, at least maximum courses तो जरूर सेलेक्ट करना। जैसे मैंने डीयू के बहुत सारे करे हुए रिलेटेड कोर्स, अगर मैं बीए कर रहा हूं तो बीए के बहुत सारे रिलेटेड कोर्सेज करूंगा, मैं और देखूंगा अच्छी University में कहां कहां बीए या बीकॉम अच्छा हो सकता है। अगर मैं बीकॉम साइड जा रहा हूं तो बीएससी साइड वालों के लिए बीएससी। तो अगर मेरा, अगर उल्टा होता है, मैं बिल्कुल क्लैरिटी है, मैंने मल्टीपल कोर्सेज भी सेलेक्ट कर लिए, फिर भी मेरा फर्स्ट स्लॉट में हो रहा है और मैंने इसके पहले दो स्लॉट सेलेक्ट करके रखे थे, तो सेकंड स्लॉट से सब नॉट एप्लीकेबल कर देना। You will get your money refund once they issue your admit card. Don't worry at all. ये नोटिस निकाला हुआ है, बिल्कुल भी घबराने की जरूरत यहां पे नहीं है, पैसा आ जाएगा। तो दोनों केसेस में ऐड करना ऐड कर दो, लेस करना लेस कर दो। कोर्सेज में पॉसिबल है, University में बच्चे पूछ रहे हैं लेस कैसे करेंगे, बिल्कुल नहीं कर सकते, मत करो लेस, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कोई नुकसान भी नहीं होने वाला यहाँ पे। अगर तुमने सपोज मैंने ऐसे मानो, अब यहाँ पे मैं अपना एग्जाम्पल लेता हूँ, मान लेते हैं मैंने इलाहाबाद University सेलेक्ट कर ली, मैंने बीएचयू सेलेक्ट कर लिया और मुझे लीगल स्टडीज नहीं करनी, मैं लीगल का पेपर भी नहीं लिख सकता और मुझे वो University हटानी, मैं नहीं हटाऊंगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, यहां मेरा रिजल्ट इंपैक्ट नहीं होगा। सो मैं ऑलरेडी क्वालिफाई ही नहीं कर रहा हूं, ये हुई पहली चीज, मैं वैसे एलिजिबल नहीं, मुझे नहीं लिखना। सो यहाँ पे ना मतलब this is what your CUET, जो अभी पेज चल रहा है ये CUET है, इसके बेसिस पे मैं अपनी सेलेक्टेड University में अप्लाई करने जाऊंगा। डीयू को बोलूंगा देखो हमने आपको सेलेक्ट करा था, मैंने पेपर भी वही लिखे हुए हैं, ये लो मेरा फॉर्म, मेरे इतने नंबर आए, मुझे एडमिशन दे दो। ये होने वाला है। तो बोलने का मतलब क्या है कि तुम्हें लेस करने से कोई फायदा नहीं होने वाला, अभी बेटर है फायदा मतलब उनको कोई फायदा नहीं दिख रहा कि तुम लेस करो, ठीक है, नॉट एलिजिबल तो नॉट एलिजिबल सही भाई, you are not eligible to write this paper, या तुम एलिजिबल हो मत अप्लाई करो भाई, तुम्हारे हाथ में ना कि तुम एडमिशन फीस तुम पे करोगे ना फाइनली। ये तो बिल्कुल मत घबराना सर मैं, अ, मैंने फॉर्म University ऐड कर दिया है वो हटा नहीं पा रहा हूं, मत हटाओ, कोई फर्क नहीं पड़ता हटाने से, ठीक है। अब मैं इसको अपडेट कर देता हूं, review test paper, again I have declared that I have selected above CUET program examination, understand selected subject is not liable to change or modified later stage application. अच्छा, ये लेटर स्टेज में चेंज नहीं हो सकता, सब्जेक्ट एक ही बार हो पाएगा, ये भी एक बार चेक कर लेना। तो मैंने अपना पूरा चेक कर लिया है। Examination will be taken in 2 slots, ये भी लिखा हुआ है। Uh, a candidate can choose a maximum of 3 languages, uh, ये सब हमने कर लिया है। One need to be in lieu of 6 domain subject, ये भी हो गया, हमने सारी पढ़ लिया है। Candidate must select test paper based on the eligibility, ये भी हो गया है। हमने सारी चीजें पढ़ ली और हमें लग रहा है सही है, इसके बाद हम नहीं करते। तो रिव्यू न्यू टेस्ट पेपर पर रिव्यू कर लेते हैं, अपडेट हो गया, डन, हमने अपडेट कर दिया, that's it. Proceed for the next selection, आगे बढ़ते हैं। तो अब पेमेंट डिटेल, अब पेमेंट डिटेल यहाँ पे देखो कि अगर मेरा पेमेंट डिटेल क्लियर है, मतलब अगर मैं फॉर्म आगे बढ़ाता जा रहा हूं, है ना, अगर लग रहा है अभी भी कुछ इश्यूज है, फिर रुक जाओ एक बार, फिर से चेक कर लो, क्योंकि अब यहां से फॉर्म अपडेट होते होते आगे बढ़ेगा। मैंने University ऐड कर ली, जब मैं कोर्स ऐड कर रहा हूं तो मैं, मैंने बोला मल्टीपल टाइम में कर सकता हूं चेंज, लेकिन एक बार फॉर्म फाइनली सबमिट हो गया फिर से, फिर नहीं कर पाऊंगा। तो मैंने साढ़े छह सौ, साढ़े छह सौ रुपए दो बार पे करके तेरह सौ रुपए पे, पे करा हुआ है ना। अब यहाँ पे मुझे बोल रहा है next section to send confirmation OTP के साथ, मुझसे पैसे नहीं मांगेगा, लेकिन मेरा पेपर सेव हो जाएगा, मैं बार बार चेंज नहीं कर पाऊंगा। तो अभी मैं नहीं करता चेंज, लेकिन अगर तुम बिल्कुल क्लैरिटी हो गई कि हाँ आज मैं दिन भर बैठ के मैंने पूरा चेक कर लिया सब, तो मैं आगे बढ़ जाऊं, बस इतना ही प्रोसेस है पूरा। तो University ऐड कर लो एक बार, कोर्सेज सेलेक्ट कर लो, कोशिश करो मैक्सिमम कर लो, फिर ध्यान रखना मेरी बात, बिल्कुल ये मत सोचना कि अगर कर लिया तो बाद में डांट पड़ जाएगी एनटीए से, क्यों करा था, हमारा time waste. Maximum courses that you think you should apply for. This is not the exam of one single university or one single, single course. This is the exam of many universities and many, many, many courses that you should apply for. करो बिल्कुल अप्लाई, ठीक है। यहां से मुझे नहीं लग रहा कि मुझे आगे जाना चाहिए, जाना चाहिए तो मैं आगे बढ़ जाता हूं। तो अगर मुझे ऐसा लग रहा है, वेरी कॉन्फिडेंट कि मुझे आगे बढ़ जाना चाहिए, so I proceed to the next section. Please verify your details, want to process, click here to cancel. Okay, so सारी डिटेल्स अपडेटेड है और मुझसे वो एक ओटीपी मांग रहा है जो मेरे पास आ जाएगा। जैसे ही मैंने ओटीपी फिल करा, फॉर्म सबमिट, खत्म। एक बार मुझे वेरीफाई करने के लिए और बोल रहा है कि भैया एक बार वेरीफाई कर लो, गलती अब करी अब नहीं देंगे मौका, एक बार दे दिया है। न्यू सिलेक्शन, ओल्ड सिलेक्शन भी दे दिया, देखो उन्होंने क्लियर कर दिया कि पुराना क्या अपडेट था, नया क्या अपडेट था, बता दिया है। University में पुराना है, सब कुछ बता दिया उन्होंने कि टेस्ट पेपर में सेकंड स्लॉट में, वन स्लॉट में क्या क्या तुमने ऐड करा, कौन कौन सी University तुमने ऐड करी, एक बार चेक कर लो और फिर अपने ओटीपी के लिए आगे प्रोसेस करो। अभी भी लग रहा है गड़बड़ है, बाहर आ जाओ, अभी भी लग रहा है गड़बड़ तो बाहर आ जाओ, मैं बाहर आ गया। This is how this should go, this should work. I hope आपको कोई क्लैरिटी, कोई इशू नहीं होगा। तुम्हें सिर्फ University ऐड करनी है, कोर्सेज मैक्सिमम ऐड करने, तुम एक University को बार-बार ऐड करके उसके अलग-अलग प्रोग्राम को भी ऐड कर सकते हो और इसको आगे बढ़ा। सो तुम्हें क्या करना है, University ऐड, जो मैंने अभी प्रोसेस बताया इसको वापस एक बार देखो और आगे बढ़ जाओ, ठीक है। अब कोई डाउट होगा तो हम इस पे और क्लैरिटी के साथ बातें करेंगे। होप यहां तक तुम्हें समझ में आ गया होगा University प्रोग्राम कैसे चूज और कैसे सेलेक्ट करना है, कहां पे गड़बड़ करनी है, कहां पे गड़बड़ हो सकती है और तुम्हें इस गड़बड़ को नहीं करना है। फॉर्म आगे बढ़ाते टाइम फिर से एक बार सोचना, पूरी क्लैरिटी के साथ पेपर पे कहीं लिख लेना, मेरा यही एलिजिबिलिटी है, कोई एलिजिबिलिटी छूट ना जाए, सोच समझ के हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है। होप अगर वीडियो समझ में आया हो, क्लैरिटी हुई हो, उसको लाइक जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर लो। आगे ऐसे बहुत से अपडेट्स तुम्हें मैं देने वाला हूं। अभी तो शुरुआत है दोस्तों, अभी तो दिल्ली दूर है और बहुत सारी यूनिवर्सिटीज दूर है। अभी अभी पूरा प्रोग्राम समझेंगे, कोर्सेज तो हम लोग करा ही रहे हैं, उसको भी ज्वाइन करो और हमारे साथ पढ़ो और निकालो अच्छी University और अच्छी जगह पहुंच जाओ, ठीक है। तो that's from my side. Next video के लिए वेट करो, सब्सक्राइब जरूर कर लेना चैनल को। Thank you, thanks a lot for listening careful. Thank you, bye.